नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, गुड इवनिंग। स्वागत है आप सभी का wifistudy के प्लेटफॉर्म पे, जहां पर हम रोज़ 4:45 पे अपना एक शॉर्ट टॉपिक डिस्कस करते हैं। तो उसी सीरीज़ में आज का हमारा ये टॉपिक है, तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। आज हम पढ़ने वाले मिसाइल टेक्नोलॉजीज़ के बारे में, ठीक है, कि मिसाइल टेक्नोलॉजीज़ कौन-कौन सी हम यूज़ करते हैं, इंडिया में कौन-कौन सी मिसाइल टेक्नोलॉजीज़ हैं, तो इसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Missile Technology आज का हमारा टॉपिक है। डेट है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ दिसंबर। तो आज का इम्पोर्टेंट टॉपिक करते हैं। ये मेरे बारे में एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। Unacademy पर आपको क्या मिलता है, तो daily live classes, live test and quiz, structured courses हैं और अनलिमिटेड एक्सेस है। Good evening everyone, good evening. इसके लिए आपको क्या करना है, Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करें या Unacademy प्ले स्टोर पे जाके एप्पल स्टोर से या प्ले स्टोर से जाके आप ऐप डाउनलोड कर सकते हो। कल का जो मैंने क्वेश्चन हुआ पूछा हुआ था कि जो रिवर्स रेपो रेट है वो उस टूल को यूज़ करते हैं किस पर्पज़ के लिए, तो यहाँ पे रिवर्स रेपो रेट को यूज़ करते हैं जो लिक्विडिटी है उसको एब्जॉर्ब करने के लिए। मतलब क्या हुआ इसका, अगर मार्केट में पैसा ज़्यादा है, मार्केट में पैसा ज़्यादा है तो मार्केट से जब पैसा निकालना होता है तो आरबीआई क्या करता है, सिक्योरिटीज़ को मार्केट में बेच देता है और वहाँ से उसके बदले में आरबीआई को पैसा मिल जाता है, तो उससे निकाल लेता है। तो ये हमने देखा था रिवर्स रेपो रेट, ठीक है, कल हमने पढ़ा था। इसका आंसर होगा ये करेक्ट आंसर, ज़्यादातर लोगों ने इसका दिया नहीं था। एथिक्स की क्लास हो रही रोज़ सुबह ग्यारह बजे, करंट अफेयर की एक बजे, तो इसको देख सकते हैं यूट्यूब पर। ये मेरी क्लासेस हैं, तो टाइमिंग देख लो। बढ़ते हैं सीधा टॉपिक की तरफ। मिसाइल से मतलब क्या होता है, तो मिसाइल सिंपल बोल सकते हो कि यहाँ पे एक तरीके का ऐसा प्रोजेक्टाइल मूवमेंट है जिसको किसी एक टारगेट पे छोड़ा जाता है। अगर सिंपल वर्ड्स में हम बोलें तो ये एक प्रोजेक्टाइल मूवमेंट है जिसको किसी टारगेट पे छोड़ा जा रहा है, ठीक है। प्रणाम, राम राम, गुड इवनिंग सब जी, सभी को नमस्कार। चलो टाइम कम है, आज बहुत दिन बाद लाइव आया हूँ तो इसको देख लेता हूँ। तो मिसाइल में देखो कुछ इस तरीके से होता है। सबसे ऊपर आपका होता है इग्नाइटर, जो यहाँ पे मिसाइल को जलता हुआ आगे फेंकता है। बीच में यहाँ पे मिसाइल को कंट्रोल करने के लिए एक इक्विपमेंट रूम लगा हुआ होता है। यहाँ पे फ्यूल टैंक होता है, इसमें पूरा यहाँ पे फ्यूल भरा जाता है। अब ये फ्यूल कैसा हो सकता है, सॉलिड भी हो सकता है, लिक्विड भी हो सकता है, ठीक है। नीचे क्या रहेगा, यहाँ पे अगर आप देखो तो एक ये सक्शन लाइन रहेगी। नीचे यहाँ पे ऑक्सीडेटर टैंक रहेगा, ये क्या करेगा, इसमें लिक्विड ऑक्सीजन भरी जाती है अगर मिसाइल को बाहर छोड़ना है। इसके नीचे यहाँ पे थ्रस्ट स्टैंड या टर्बो पंप रहेगा। इसमें देखो क्या होता है, यहाँ से जब भी मिसाइल छूटती है तो ये ऐसे अलग अलग पार्ट्स में ब्रेक होती है। तो अभी एक मैंने आपके लिए ग्राफिक लगाया हुआ है आगे, उससे आपको आगे और अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो पहले अगर हम देखें कि मिसाइल कितने टाइप की होती है, फिर हम आगे देखते हैं कि कैसे लॉन्च होती है, क्या होता है। तो मिसाइल आपकी दो टाइप की होती है, किस बेसिस पे, पाथ के बेसिस पे कि किस तरीके से वो लॉन्च हो रही हैं और चल रही हैं। तो पाथ के बेसिस पे दो टाइप की होती है, एक हो गई आपकी बैलिस्टिक, दूसरी हो गई क्रूज मिसाइल। बैलिस्टिक मिसाइल का पाथ कैसा होता है, तो देखो पृथ्वी का जो ऐसी पृथ्वी है, इसके सराउंडिंग एक ये एटमॉस्फेयर है, तो यहाँ पे पर यहाँ पे जो हमारा वातावरण है तो इसको क्या करेगी बैलिस्टिक मिसाइल, यहाँ से ऐसे वापस निकलेगी, फिर एंटर करेगी और अटैक करेगी। तो बैलिस्टिक मिसाइल कैसी होती है, ये एटमॉस्फेयर से वापस जाती है, बाहर जाती है, फिर एटमॉस्फेयर में वापस एंट्री लेगी, देन अटैक करती है। तो इसकी वजह से क्या है, ये एक बहुत लार्ज डिस्टेंस को कवर कर लेती है। जबकि अगर हम क्रूज मिसाइल की बात करें तो ये अर्थ के ऐसे पैरेलल चलती है सरफेस के और फिर यहाँ पे अटैक करती है, इसकी स्पीड हमेशा कांस्टेंट बनी रहती है। तो ये कैसा करेगी, शॉर्ट यहाँ पे जो रेंज होती है उसको फॉलो करती है। ग्राफिक्स में देखो, जैसे ये है बैलिस्टिक मिसाइल, कुछ इस तरीके से ये छूटी अर्थ सरफेस से, देखो ये बाहर चली गई पूरा, बाहर जाने के बाद ये थ्रस्टर ने इसको थ्रस्ट दिया, दो पार्ट्स में ब्रेक हुई। अब यहाँ से अलग मिसाइल वाला कंपोनेंट अलग हुआ, यहाँ से देखो अब ये टारगेट लॉक करेंगे, पांच टारगेट्स अलग अलग निकाले, यहाँ से लॉक किया गया, अटैक कर दिया गया, वापस से एटमॉस्फेयर में री एंटर होती है इस तरीके से, ये देखो ऊपर से आई, एटमॉस्फेयर में री एंटर हुई, यहाँ से ये रहा टारगेट, अटैक किया, पूरा उड़ा दिया। ये क्या हुई आपकी बैलिस्टिक मिसाइल, बाहर एटमॉस्फेयर के पूरे बाहर निकली, ठीक है, वहां से फिर री एंटर किया इसने और देन इस टारगेट को उड़ाया। तो ये होता है बैलिस्टिक। अब क्या होता है, ये इतनी लंबी डिस्टेंस चल रही है, एटमॉस्फेयर के बाहर जा रही है, फिर अंदर आ रही है, डिस्टेंस लंबी है, तो इस वजह से क्या होता है, इसको ट्रैक करना ईजी हो जाता है, ठीक है। इस मिसाइल को ईजिली यहाँ पे ट्रैक डाउन किया जाता है। तो जब भी ये अटैक करती है तो इसको ट्रैक कर लिया जाता है और जो एंटी मिसाइल सिस्टम होता है उससे इसको उड़ा दिया जाता है। तो बैलिस्टिक में ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम क्या लाए, क्रूज मिसाइल का कंसेप्ट लेके आए। क्रूज मिसाइल मैंने जैसे बताया कैसे होती है, सरफेस के पैरेलल ही चलेगी। तो कुछ इस तरीके से ये आपने लॉन्च की मिसाइल, देखो बाहर नहीं जा रही, सरफेस में ही घूम रही है इस तरीके से। यहाँ पे थ्रस्टर ने इसको बढ़ाया, तेजी से निकली, जो भी इसका यहाँ पे टारगेट है, जैसे सपोज यहाँ से ये चलती जा रही है पहाड़ों वगैरह से। हम एक सिंपल सा डिफरेंस देखें कि बैलिस्टिक और क्रूज में डिफरेंस क्या है। तो जो बैलिस्टिक मिसाइल्स होती है, तो यहाँ पे देखो जब इसको लॉन्च किया जाता है तो हमने क्या देखा कि ये आउटर सरफेस में जब जा रही है, ठीक है, आउटर सरफेस में जा रही है, वहाँ पे जाके क्या हो रहा है, इसका लॉन्च हो रहा है, वहाँ पे प्रोपल्शन सिस्टम काम कर रहा है।
जबकि अगर हम बात करें क्रूज मिसाइल का तो ये सेल्फ प्रोपेल्ड होती है, खुद से ही प्रोपेल प्रोपल्सन सिस्टम आ जाता है। जैसे अभी हमने देखा था पीछे वीडियो में नीचे से इसका एक ऐसा बॉक्स टाइप खुला था और जैसे ही वो खुला पीछे से थ्रस्टर ने काम किया और ये आगे चली गई। ये कैसे काम करती है? एक रॉकेट के जैसे नीचे से ऊपर जा रही है, एटमॉस्फेयर से बाहर फिर काम कर रही है। और ये कैसे काम करती है? जेट इंजन जैसे, ऐसे चल गया, जेट इंजन जैसे उड़ता है एयरक्राफ्ट, वैसे काम कर रही है। ये लॉन्ग रेंज मिसाइल होती है, इसीलिए इसको क्या कर सकते हैं, ईजीली डिटेक्ट कर सकते हैं। ये फ्लाइट पाथ अपनाती है, ये कुछ इस तरीके का पाथ अपनाएगी जो यहाँ पे बैलिस्टिक मिसाइल रहेगी, और क्रूज मिसाइल ऐसा पाथ अपनाएगी। तो ये यहाँ पे स्ट्रेट ऐसे भी जा सकती है, लेकिन बैलिस्टिक हमेशा ऐसे ही जाएगी, ठीक है। तो ये इसका पाथ रहता है। ये लो प्रिसीजन रहती है, ठीक है, क्योंकि ये कैसी है, अनगाइडेड मिसाइल है। एक बार अगर ये निकल गई तो इसको रोकना थोड़ा सा मुश्किल रहता है, क्योंकि ये अब अर्थ की gravity, air resistance, Coriolis force, इन सब पे यहाँ पे इसका क्या है, डिपेंड कर रही है। जबकि अगर हम क्रूज की बात करें तो ये किसी पे भी डिपेंड नहीं करती है। ये अब लंबा पाथ ऐसे ट्रेवल कर रही है तो ये जनरली लॉन्ग रेंज की भी होती है, 300 किलोमीटर से लेके 12000 किलोमीटर तक होती है। क्रूज की अगर हम बात करें तो ये शॉर्ट रेंज की होती है। अब ये लंबा जा रही हैं तो पेलोड भी ज़्यादा उठा सकती हैं ये, जबकि पेलोड कैसा है, कम उठा सकती हैं। अब क्रूज मिसाइल जो है इसको केवल और केवल हम अर्थ वाले पार्ट से, सरफेस से ही लॉन्च कर सकते हैं। वाटर या सॉरी बैलिस्टिक मिसाइल को हम केवल अर्थ से ही लॉन्च कर सकते हो, इसके लिए प्रॉपर एक लॉन्चर की ज़रूरत होती है। जबकि क्रूज मिसाइल में ये ऐसा नहीं है, ये ईजी टू लॉन्च है, आप सबमरीन वगैरह कहीं से भी इसको लॉन्च कर सकते हो। अब यहाँ पे Unacademy पे आपको मिल रहे हैं इंडिया के टॉप एजुकेटर्स जिनसे आप पढ़ सकते हो। इसके लिए क्या करना है आपको, प्लस या आइकॉनिक कोर्सेज ज्वाइन करने। प्लस में आपको live class, test series, unlimited practice और स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज मिलते हैं। ये प्राइजेस हैं बट इन पर ज्वाइन नहीं करना है, क्योंकि जैसे ही आप ये रेफरल कोड अप्लाई करोगे प्राइजेस कम हो जाएंगी। तो इस रेफरल कोड को आप अप्लाई करें, किसी भी कैटेगरी में कर सकते हैं, SSC, PSC, banking, NET, JEE, जो भी आप तैयारी कर रहे हो, जिसका भी कोर्स लेना चाह रहे हो, हर एक कैटेगरी में आप इस कोड को अप्लाई कर सकते हो। फिर आती है आपका आइकॉनिक कोर्सेज। इसमें आपको मिलेगा पर्सनल कोच, डेली मेंस के क्वेश्चन आंसर प्रैक्टिस कराए जाएंगे, स्टडी प्लान होंगे और पर्सनलाइज फीडबैक होगा। प्राइजेस सामने है बट इस पर नहीं करेंगे, फिर से रेफरल कोड लगाएंगे, पेमेंट 10% से कम हो जाएगी तो फ़ायदा उठाएंगे, 10% डिस्काउंट पे खरीदेंगे। आइकॉनिक की प्राइसेस बहुत जल्दी ही बढ़ने वाली है, तो जो भी ज्वाइन करना चाह रहे हैं जल्दी से कर लें, अदरवाइज़ आपको ये बढ़ी हुई प्राइसेस में मिलेगा। अब हम बात करें, ये तो हो गया किसका, पाथ के बेसिस पे कि दो टाइप का हो गया, बैलिस्टिक और क्रूज। सेकंड होता है आपका स्पीड के बेसिस पे। स्पीड के बेसिस पे यहाँ पे देखो हमने तीन पार्ट में डिवाइड किया है, सबसोनिक मिसाइल, सुपरसोनिक मिसाइल और हाइपरसोनिक मिसाइल। तो अब हम इनको डिसाइड कैसे करते हैं, तो साउंड की जो स्पीड है उससे कम है या ज़्यादा है उसके बेसिस पे। तो साउंड की स्पीड को हम बोलते हैं 1 मैक, जो कि इक्वल होती है कितनी, 1253 किलोमीटर पर आवर, बारह सौ तिरपन किलोमीटर पर आवर के इक्वल है। तो अगर पॉइंट एट मैक के अराउंड ये स्पीड है या साउंड की स्पीड से कम होती है तो हम इसको बोलते हैं सबसोनिक मिसाइल। साउंड की स्पीड से ज़्यादा है और कितनी है, डबल या ट्रिपल है, टू या थ्री मैक है, तो इसको हम बोलेंगे सुपरसोनिक। और साउंड की स्पीड के पाँच गुना से भी ज़्यादा है, मोर देन फाइव मैक है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, हाइपरसोनिक मिसाइल। स्पीड के बाद अगर हम बात करें तो हम रेंज के बेसिस पे भी इसको डिवाइड कर सकते हैं। कैसे? अगर 500 किलोमीटर तक के टारगेट को अटैक कर रही है, 500 किलोमीटर से कम वाले टारगेट को अटैक कर रही है, तो इसको हम बोलेंगे शॉर्ट रेंज मिसाइल। वहीं पे अगर ये 500 किलोमीटर से लेके 5000 किलोमीटर तक के टारगेट को अटैक कर रही है तो हम इसको बोलेंगे इंटरमीडिएट या मीडियम रेंज मिसाइल। 5000 किलोमीटर से अगर लंबे टारगेट को अटैक कर रही है तो ये होगी लॉन्ग रेंज मिसाइल। और वहीं पे 5000 से ज़्यादा है अगर ये टारगेट तो इसको हम क्या बोलेंगे, इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल। ठीक है, कि इसमें अगर 5000 से ज़्यादा है तो। एग्ज़ाम को केवल छः महीने बचे हैं UPSC प्रीलिम्स, तो हम आपके लिए लेके आए हैं बैचेस, तो इन बैचेस को आप ज्वाइन कर सकते हो। 2021, 22 और 23 तीनों के लिए ये बैचेस स्टार्ट किए जा रहे हैं, तो जो भी आपको कंफर्टेबल कन्वीनियंट लगे उसको ज्वाइन करो। ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ दिसंबर से ये स्टार्ट हो रहे हैं। लॉन्च मोड के बेसिस पे अगर हम बात करें तो इसमें भी अलग अलग टाइप की मिसाइल्स होती हैं। देखो एक जो क्या है, आपने धरती से छोड़ा, सरफेस से छोड़ा और सरफेस पे ही कोई टारगेट है, जैसे यहाँ पे एक कोई यहाँ पे सपोज जैसे आपने दिल्ली में किसी जगह से छोड़ा, ठीक है, और आपको कलकत्ता में कोई टारगेट है उसको अटैक करना है, तो धरती से ही छोड़ के आपने क्या किया, धरती पे ही अटैक कर दिया, तो इसको हमने क्या बोला, सरफेस टू सरफेस मिसाइल। दूसरा क्या है, आपने दिल्ली से छोड़ा लेकिन दिल्ली के ऊपर हवा में कोई यहाँ पे फाइटर जेट जा रहा था, आपने उस पर अटैक किया, तो ये क्या हो गई, सरफेस टू एयर मिसाइल के धरती से सरफेस से और यहाँ पे क्या किया आपने, एयर में अटैक किया। थर्ड क्या है, आपने दिल्ली से मिसाइल छोड़ी और यहाँ पे बे ऑफ बंगाल में कोई यहाँ पे क्या खड़ा हुआ था, आपका कोई सा जहाज खड़ा हुआ था, आपने उस पर अटैक कर दिया, तो ये क्या हो जाएगी, सरफेस टू सी मिसाइल के आपने सरफेस से पानी पे अटैक कर दिया। फिर इसी तरीके की होती है एयर टू एयर, कि आपने एयरक्राफ्ट से लॉन्च करके हवा में ही दूसरे एयरक्राफ्ट को उड़ा दिया मिसाइल से। दूसरा क्या है, आपने हवा से लॉन्च की और सरफेस पे किसी टारगेट को उड़ाया। तीसरा क्या है, आपने हवा से लॉन्च करके और सी में कोई टारगेट है, सबमरीन है या जहाज है, उसको उड़ाया। तो इन तीन टाइप की मिसाइल ये हो गई। फिर आती सी टू सी, सबमरीन से लॉन्च किया, दूसरे सबमरीन को ही उड़ा दिया पानी में या किसी जहाज को। दूसरा क्या है, सी टू सरफेस के समुंदर से लॉन्च किया और सरफेस पे किसी टारगेट को उड़ाया। और थर्ड क्या है, समुंदर से लॉन्च करके हवा में किसी टारगेट को उड़ा दिया। तो इस तरीके से ये लॉन्च मोड के बेसिस पे भी अलग अलग टाइप की मिसाइल्स होती हैं। तो इसी के बेसिस पे आता है आपका आज का क्वेश्चन, जो कि मिसाइल से रिलेटेड है। पहला यहाँ पे स्टेटमेंट दिया हुआ है कि बैलिस्टिक मिसाइल इजी होती है डिटेक्ट करने में क्रूज मिसाइल के मुकाबले।
मीडियम रेंज जो मिसाइल रहती हैं वो 2000 किलोमीटर से ज़्यादा और 5000 से कम टारगेट को अचीव करती हैं या ट्रैवल करती हैं। हाइपरसोनिक मिसाइल की जो स्पीड होती है वो पाँच मैक से लेस होती है। इसमें से आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। One two two three one three one two three. जो भी आंसर आपको करेक्ट लगे कमेंट सेक्शन में जाके आप आंसर बताएं। कल जो भी करेक्ट आंसर बताते हैं जो तीन लोग, उनके नाम यहाँ पे अनाउंस किए जाएंगे तीनों लोगों के। अक्षय मांझी, ठीक है भैया, बहुत बहुत धन्यवाद, आप बहुत बड़े फ़ैन हैं, बहुत धन्यवाद। मकसद ही मेरा यही है आप जैसे लोगों को जितना अच्छा पढ़ा सकूं वो पढ़ाऊं। बीपीएससी में बिल्कुल काम आएगा ये, क्योंकि यहाँ पे PSC लेवल पे भी आपसे मिसाइल सिस्टम पूछे जाते हैं, तो बीपीएससी में बिल्कुल काम आएगा आपके ये। सीएचएसएल के मैं टॉपिक्स उठाता जाऊंगा यहाँ पे बीच बीच में, SSC सीएचएसएल सारे ये ऐसे टॉपिक्स स्टैटिक वाले जो रहेंगे, जो आपके एग्जाम में काम में आएंगे वो रहेंगे। जैसे कल मैं आपको हिस्ट्री की एक पूरी क्रोनोलॉजी की वीडियो बताऊंगा कि कौन-कौन से इवेंट किस किस ईयर में हुए, तो ये सारी चीज़ें आपको कल वाले लेक्चर में देखने को मिलेंगी। ठीक है, तो ये आपका आज का लेक्चर था यहीं तक। वीडियो की ले यहाँ पे पीडीएफ चाहिए हो आपको तो ये टेलीग्राम ग्रुप है, इसको सर्च करें, यहाँ पे जाके आपको पीडीएफ मिल जाएगी। ये मेरा रेफरल कोड है एस गिरी, जैसे ही आप इसको अप्लाई करोगे तो आपको दस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा प्लस और आइकॉनिक कोर्सेज पे, इनको आप ज्वाइन कर सकते हो, दस परसेंट डिस्काउंट।